डियर फ्रेंड्स, आज हम लोग एक इम्पॉर्टेंट Class Amphibia के बारे में स्टडी करेंगे। पिछले वीडियो में हम आपको बताए थे टेट्रापोडा के अंतर्गत पीसेस के बारे में। आज Amphibia के बारे में स्टडी करेंगे। Class Amphibia या वर्ग उभयचर, इसको हिंदी में उभयचर वर्ग कहते हैं। Amphibia का शाब्दिक अर्थ क्या होता है ये आप देखेंगे। एम्फी, एम्फी मीन्स होता है बोथ, और बिया का अर्थ होता है, ठीक है, का अर्थ होता है धारण करने वाला यानी चरने वाला, ठीक है। Amphibia का शाब्दिक अर्थ होगा उभयचर, यानी जल और स्थल पर रहने वाले ये सदस्य होते हैं, इनको हम Amphibia वर्ग में रखते हैं। तो इस तरह से बोथ यानी एक्वेटिक एंड टेरेस्ट्रियल मीडियम में पाए जाने वाले जंतुओं को हम वर्ग Amphibia में रखते हैं। टेट्रापोडा के चार वर्ग हैं, Amphibia, रेप्टाइल्स, एवीज और मैमल्स, जिसमें कि पहला क्लास है। Amphibia वर्ग के सदस्यों का जो हैबिटाट होता है वो जलीय और स्थलीय होता है, यानी इनको उभयचर कहते हैं। क्या कहते हैं? उभयचर। एक चीज, समुद्री जल में ये अनुपस्थित होते हैं, यानी जो मेराइन वाटर होता है उसमें नहीं पाए जाते हैं। समुद्री जल में Amphibia वर्ग के सदस्य जो है Class Amphibia के उभयचर के नहीं पाए जाते हैं। साथ ही साथ ये कह रहा है कि रिप्रोडक्शन जब इनको करना होता है, जनन की प्रक्रिया जब ये करते हैं तो स्थल पर जनन नहीं होता है, बल्कि जल में ये जलीय वातावरण में रिप्रोडक्शन करते हैं, जनन करते हैं। और ये पहले कार्डेट हैं जो स्थल पे रहने के लिए अपने आप को स्थल पे रहने के लिए प्रतिस्थापित किए, अर्थात स्थल पे रहने का प्रयास किए। हालांकि ये स्थलीय पूर्ण रूप से नहीं हैं, ये जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं, लेकिन फर्स्ट कार्डेट हैं जो स्थल पर रहने के लिए अपने आप को एक तरह से प्रतिस्थापित किए या प्रयास किए। दूसरा है गोल्डन एज, यानी गोल्डन एज स्वर्णिम काल जो Amphibia का है, गोल्डन एज आपका आता है कार्बोनिफेरस पीरियड। क्या कहते हैं? कार्बोनिफेरस पीरियड। जो कार्बोनिफेरस पीरियड होता है वो Amphibia वर्ग का ये गोल्डन एज या स्वर्णिम काल कहलाता है। इनका शरीर सिर एवं धड़ में विभाजित होता है। किसमें विभाजित होता है? सिर और धड़ में। कुछ सदस्यों में, Amphibia के कुछ सदस्यों में पूंछ भी पाई जाती है। साथ ही साथ स्किन, जब स्किन की बात, त्वचा की बात करते हैं तो स्किन पे सल्क नहीं पाए जाते हैं, वो सल्क रहित होती है, लेकिन श्लेष्म के सिक्रीशन की वजह से इनकी जो त्वचा होती है वो नम होती है, लसदार होती है और कोमल होती है। तो उभयचर वर्ग के सदस्य की त्वचा जो है नम और श्लेष्मी होती है, कोमल होती है। साथ ही साथ कुछ सदस्यों में जैसे ब्यूफो है, टोड जिसको बोलते हैं, उसके त्वचा में पॉइजन ग्लैंड पाई जाती है। क्या पाई जाती है? Poison gland. और इस पॉइजन ग्लैंड के द्वारा जो है यह अपने शिकारी को, यानी जो इनका शिकार करना चाहता है उनको दिग्भ्रमित करने का प्रयास करते हैं, उनको हटाने का प्रयास करते हैं, ये पॉइजन ग्लैंड से निकले हुए जहर के द्वारा या पॉइजन के द्वारा। ये ब्यूफो में पाया जाता है। करोटी इनकी, उभयचर की जो करोटी होती है, यानी जो क्रेनियम होता है वो डाइकंडाइलिक होता है। क्या कैसा होता है? डाइकंडाइलिक। यानी डाइकंडाइलिक का मतलब ये होगा कि कशेरुक दंड से जुड़ने के लिए, कशेरुक दंड से जुड़ने के लिए दो ऑक्सीपिटल कंडाइल इसमें पाई जाती है। क्या कहा हमने? कशेरुक दंड से जुड़ने के लिए दो ऑक्सीपिटल कंडाइल पाई जाती है। अतः इनकी करोटी जो होती है, क्रेनियम जो होती है, वो डाइकंडाइलिक होती है। रेस्पिरेशन यानी श्वसन जो है Amphibia के अंदर त्वचा के द्वारा होता है, गिल्स के द्वारा होता है और फेफड़े के द्वारा होता है। यानी त्वचा, गिल्स और फेफड़े के द्वारा इनमें श्वसन क्रिया पाई जाती है। साथ ही साथ हार्ट की जब हम बात करते हैं तो इनके अंदर हार्ट जो होता है वो थ्री चैम्बर्ड होता है। थ्री चैम्बर्ड हार्ट में दो आरिकल होता है और एक वेंट्रिकल होता है, यानी त्रिकोष्ठकीय हृदय पाया जाता है। आरबीसी इनका न्यूक्लिएटेड होता है। स्तनधारी के अंदर आरबीसी देखें, देखेंगे तो न्यूक्लिएटेड नहीं होता है, बल्कि यहाँ पे कह रहा है कि जो उभयचर होते हैं उनका आरबीसी जो होता है वो न्यूक्लिएटेड होता है, यानी केंद्रकीय होता है, एक केंद्रक पाया जाता है। पाइकिलोथर्मस या कोल्ड ब्लडेड होते हैं, असमतापी होते हैं। पाइकिलोथर्मी अर्थात कोल्ड ब्लडेड, यानी ये असमतापी होते हैं। इनका शरीर का टेम्परेचर जो है वो घटता बढ़ता रहता है, फिक्स नहीं होता है। जैसे स्तनधारियों के अंदर आप देखेंगे कि शरीर का जो तापमान होता है वो घटता बढ़ता नहीं है बल्कि फिक्स होता है, लेकिन Amphibia के अंदर जो है शरीर का तापमान घटता बढ़ता रहता है। ये ऐसे जंतुओं को असमतापी कहते हैं, कोल्ड ब्लडेड कहते हैं या पाइकिलोथर्मी कहते हैं।
हाइबरनेशन की क्रिया इनमें पाई जाती है, यानी हाइबरनेशन सर्दी से, गर्मी से, ठंड से बचने के लिए ये छिप जाते हैं। इस प्रक्रिया को हम हाइबरनेशन कहते हैं। ठीक है, तो हाइबरनेशन इनके अंदर पाया जाता है। साथ ही साथ ये भी कह रहा है कि जो आहार नाल होती है, आहार नाल और मूत्राशय यानी मूत्रजनन छिद्र जो होता है, आहार नाल, मूत्रजनन छिद्र और इसके अलावा जो ये रिप्रोडक्टिव, आ, मतलब छिद्र होता है, रिप्रोडक्टिव जो पाथ होता है वो एक ही छिद्र में खुलता है जिसको हम कहते हैं क्लोएका। क्या कहते हैं? क्लोएका। तो एक छिद्र में खुलता है ये तीनों संरचनाएं जिसको हम क्लोएका कहते हैं। एक्सटर्नल ईयर के स्थान पे कह रहा है कि एक्सटर्नल ईयर जो, आ, बाह्य कर्ण होता है उसके स्थान पे इनमें टिम्पैनम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? टिम्पैनम। साथ ही साथ मिडिल ईयर में जो मध्य कर्ण होता है उसमें एक ही बोन पाई जाती है जिसको सिंगल बोन कहते हैं। उस बोन का नाम है कालुमेला। यानी मध्य कर्ण में एक सिंगल बोन होती है जिसको हम कालुमेला कहते हैं। क्रेनियल नर्व्स यानी कपालीय तंत्रिकाओं की संख्या दस जोड़ी होती है। कितनी होती है? दस जोड़ी, यानी ten pairs cranial nerves are found in Amphibia. Excretion यानी उत्सर्जन की क्रिया जो है वन पेयर, एक जोड़ी किडनी यानी वृक्क के द्वारा होता है, एक पेयर किडनी के द्वारा होता है। अगर हम उत्सर्जन में देखते हैं तो Amphibia के अंदर जो एडल्ट होता है वो यूरिया का उत्सर्जन करता है। किसका उत्सर्जन करता है? यूरिया का। और जो लार्वा होता है इसका एमोनिया का उत्सर्जन करता है। यानी Amphibia के जो एडल्ट, अम, जंतु होते हैं वो यूरिया निकालते हैं उत्सर्जी पदार्थ के रूप में, और जो, अ, लार्वा होते हैं वो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। साथ ही साथ ये एक लिंगी होते हैं, अर्थात नर जनन अंग अलग और मादा जनन अल-, अंग अलग होता है, अर्थात एक लिंगी होते हैं। बाह्य निषेचन इनमें पाया जाता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, यानी शरीर के बाहर निषेचन की प्रक्रिया होती है, शरीर के अंदर नहीं होता है। परिवर्धन दोनों तरह का होता है, इनडायरेक्ट भी होता है, डायरेक्ट भी होता है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार का इनमें परिवर्धन पाया जाता है। और मेढक के लार्वा को, मेढक के लार्वा को हम टैडपोल लार्वा कहते हैं और सैलामेंडर के लार्वा को ऑक्सोलोटल लार्वा कहते हैं। ठीक है, तो ये तो जनरल करेक्टरिस्टिक्स या इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स हो गए Class Amphibia के। अगर क्लासिफिकेशन की हम बात करते हैं तो Amphibia को तीन आर्डर में डिवाइड किया गया है, <clears throat> तीन गण में उसको बांटा गया है।
जिम्फो, ये पहला जो गण है जिम्नोफियाना है, जिम्नोफियाना अथवा इसको एपोडा भी कहते हैं। दूसरा है कार्डेटा, कार्डेटा या यूरोडेला, ठीक है। और तीसरा है एन्यूरा और सिलेंसिया, ठीक है, एन्यूरा या सिलेंसिया। तो तीन गणों में इसको डिवाइड किया गया है, आर्डर जिम्फो जिम्नोफियाना अथवा एपोडा, कार्डेटा अथवा यूरोडेला और एन्यूरा अथवा सिलेंसिया। अब एक एक के जनरल करेक्टरिस्टिक्स के बारे में देखेंगे। जिम्नोफियाना अथवा एपोडा के जो सदस्य होते हैं वो पाद रहित होते हैं। क्या होते हैं? पाद रहित। इनमें पैर नहीं पाया जाता है। ऐसे उभयचर होते हैं जिनमें पाद अनुपस्थित होता है। अंधे एवं बहरे कृमि के रूप में भी इनको जाना जाता है। इनको हम अंधे और बहरे कृमि के रूप में जानते हैं। एग्जाम्पल इसका इक्थियोफिस है। क्या कहा हमने? इक्थियोफिस, ये इसका उदाहरण है। तो ये एपोडा के अंतर्गत आते हैं। दूसरा जो गण है कार्डेटा अथवा यूरोडेला, कह रहा है कि पूंछ युक्त उभयचर होते हैं। ऐसे उभयचर जिनमें पूंछ पाई जाती है तो उनको हम यूरोडेला के अंतर्गत रखते हैं। एग्जाम्पल इसका सलामेंडर है, एम्बाइस्टोमा है और एम्फीयूमा है, ठीक है। सलामेंडर, एम्बाइस्टोमा और एम्फीयूमा। तीसरा जो आर्डर है वो आपका एन्यूरा। इसमें कह रहा है कि वयस्क जो एडल्ट स्टेज होती है उसमें पूंछ पाई जाती है, एडल्ट स्टेज में पूंछ पाई जाती है। जैसे कि राना टिग्रिना है, ब्यूफो है, हाइला है और मिडवाइफ टोड है, ठीक है ना। ये राना टिग्रिना है, ब्यूफो, हाइला और मिडवाइफ टोड, ये इसके उदाहरण हैं। तो इस तरह से ये क्लासिफिकेशन आपका, आ, क्लासिफिकेशन Amphibia का हमने बताया आपको। तीन गण में इसको डिवाइड किया गया है जनरल फीचर्स के साथ, और सामान्य जो लक्षण होते हैं उसके बारे में अभी हमने आपको चर्चा किया। यानी ये समुद्री नहीं होते हैं, जलीय होते हैं, और इनका गोल्डन एज जो है वो कार्बोनिफेरस पीरियड होता है। इस, इनकी त्वचा जो है सल्क रहित होती है, नम और कोमल होती है। इनमें कुछ सदस्यों में पॉइजन ग्लैंड पाई जाती है। इनकी कंडाइल डाई कंडाइलिक होती है। रेस्पिरेशन गिल्स स्किन और लंग्स के द्वारा होता है। हार्ट थ्री चैम्बर्ड होता है। पाइकिलोथर्मी, आ, या जो है ये कोल्ड ब्लडेड असमतापी होते हैं। हाइबरनेशन की क्रिया इनमें पाया जाता है। एक्सटर्नल ईयर के स्थान पे टिम्पैनम होता है और मिडिल ईयर में कालुमेला एक, एक बोन पाई जाती है, <clears throat> उपस्थित होती है। क्रेनियल नर्व्स टेन पेयर्स होते हैं। एक्सक्रीशन इनके द्वारा जो है एक पेयर किडनी के द्वारा होता है और इनका एडल्ट जो है यूरिया का उत्सर्जन करता है, लार्वा अमोनिया का उत्सर्जन करता है। डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होता है। और मेढक के लार्वा को टैडपोल लार्वा कहते हैं, साथ ही साथ सैलामेंडर के लार्वा को आप एक्सोलेटल लार्वा कहते हैं। ठीक है, तो आज प्यारे बच्चों, आज हम लोग Amphibia के बारे में स्टडी किए। हमें उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। आज बस इतना ही। नेक्स्ट डे दूसरी वीडियो लेकर आएंगे। Thanks for all.